डियर फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में wordpad के कुछ छूटे हुए टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो कि पार्ट वन में छूट चुका था। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने wordpad को ओपन कर लेते हैं। हमारा wordpad ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको सीखना है पिक्चर, पेंट और date time, insert object, find replace और सिलेक्ट ऑल के बारे में। तो यहाँ पर पिक्चर का मतलब क्या होता है, जैसे इस पेज पर, इस ड्राइंग पर आपको यहाँ टेक्स्ट एरिया पे कोई इमेज चाहिए, ठीक है। उस इमेज को लाने के लिए आप पिक्चर पर सिंपल सा क्लिक करेंगे। इसके बाद आपने जहाँ पर आपका पिक्चर होगा उस फाइल को चूज करेंगे। इसके बाद जो भी पिक्चर आपको इंसर्ट करना उस पर सिंपल सा क्लिक करके ओपन पर क्लिक कर देंगे तो आपका पिक्चर ओपन हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से हमारा पिक्चर ओपन हो चुका है। अब इसको हम रिसाइज करते हैं, मतलब छोटा बड़ा आप इसको करने के लिए एक बार इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ देखिए कॉर्नर में इसके जाएंगे जब तो कर्सर एरो में चेंज हो जाएगा, ठीक है। इस एरो को पकड़कर आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ से देखिए इतना बड़ा हो गया साइज इसकी। अगर आप इसे छोटा करना चाहते हैं तो छोटा भी कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से, इस तरीके से आप इसे छोटा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप इस पिक्चर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए पिक्चर ड्रॉप डाउन की पे क्लिक करेंगे, यहाँ चेंज पिक्चर लिखा गया है। इस पर क्लिक करके आप कोई भी पिक्चर चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए ये पिक्चर हमने ले लिया, ओके कर दिया, देखिए ये पिक्चर इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ से पिक्चर को चेंज कर सकते हैं। अगर पिक्चर को रिसाइज करना है, इसकी साइज वगैरह को अगर आप पॉइंट के हिसाब से लिख कर बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी आप अंक टाइप करेंगे उतना ये पिक्चर बढ़ जाएगा। ओके करेंगे, देखिए ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम पिक्चर कमांड का यूज करते हैं। अब बात कर लेते हैं पेंट। ए पेंट ड्राइंग, अगर आप यहाँ से डायरेक्टली ms paint को ओपन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ms paint में ओपन करने के लिए ms paint को कंट्रोल के साथ यहाँ डी प्रेस करेंगे तो आपका ms paint ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने ms paint पे क्लिक किया, यहाँ पर आप कोई भी शेप्स वगैरह बना लेते हैं, ठीक है। आप मान लीजिए कोई भी आपने शेप्स यहाँ पर बना लिया, मान लीजिए हम यहाँ पर एक छोटा सा शेप्स बनाते हैं एक अमेजिंग तरीके से दिखाने के लिए। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर शेप्स बनाया। अगर आप अब चाहें तो इस शेप्स को भी उठाकर वहाँ पर wordpad में ले जा सकते हैं। कैसे ले जाएंगे, मान लीजिए आपका शेप्स यहाँ रेडी है, ठीक है, इस तरीके से आपका शेप्स रेडी है, आप इसको ले जाना चाहते हैं वहाँ पर, तो आपको कुछ करना नहीं है, सिंपल सा इसे क्लोज कर देना है। ms paint को सिंपल सा काट देना है, यहाँ से ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर आ जाएगा, ये देखिए। तो इस तरीके से आप अपने शेप्स को भी यहाँ पर ला सकते हैं। ms paint में कोई भी ड्राइंग करके आप अपने wordpad के पेज पर लाकर रख, रख सकते हैं, ठीक है। अब इस तरीके से बात करते हैं आगे डेट एंड टाइम के बारे में। डेट एंड टाइम क्या होता है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे फॉर्मेट में डेट टाइम के ऑप्शन खुलेंगे। तो देखिए यहाँ पर डेट दिया गया है, फिर नीचे टाइमिंग दी गई है। ये डेट और टाइमिंग कहाँ से आता है, ये जो आपके करंट सिस्टम में जो करंट डेट और टाइम होता है वही यहाँ पर दिया होता है। आप चाहे डेट को इंसर्ट कर लीजिए, आप चाहें तो टाइम को इंसर्ट कर लीजिए, ठीक है। अगर आपको डेट इंसर्ट करना है, सिंपल सा आपको करना क्या है, यहाँ क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। देखिए आपका डेट इंसर्ट हो गया। अगर आप टाइम भी इंसर्ट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करिए, यहाँ से टाइम चूज कर लीजिए और ओके पर क्लिक कर दीजिए। देखिए टाइम भी इंसर्ट हो गया। तो इस तरीके से आप अलग-अलग फॉर्मेट में डेट और टाइम को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं इंसर्ट ऑब्जेक्ट के बारे में। इंसर्ट ऑब्जेक्ट दोस्तों ये होता है कि आप किसी भी एप्लीकेशन को किसी भी एप्लीकेशन को आप इंसर्ट ऑब्जेक्ट के जरिए wordpad में लाकर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने कोई भी ड्राइंग, पीडीएफ, कुछ भी M S M S Word, M S CorelDRAW या फिर notepad कोई भी या फिर wordpad कुछ भी आपने ओपन किया, उसमें आपने कुछ किया, वर्क किया, आपने कोई डॉक्यूमेंट तैयार किया, उसको लाकर आप अपने wordpad में इंसर्ट करा सकते हैं इंसर्ट ऑब्जेक्ट के ज़रिए। कैसे, मान लीजिए यहाँ पर हम एक wordpad का एक दूसरा ले लेते हैं, इंसर्ट ऑब्जेक्ट से wordpad डॉक्यूमेंट का एक दूसरा फाइल लेते हैं, ओके करते हैं, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक अलग एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर मान लीजिए हमने यहाँ से एक पिक्चर ले लिया, डेस्कटॉप से हमने ये पिक्चर ले लिया, इतना हमने इंसर्ट कर दिया। अब इसको क्या करते हैं, क्लोज कर देते हैं। जैसे आप इसको क्लोज करेंगे देखिए आपका यहाँ पर पेज पे नीचे दिखाई दे रहा है इमेज, ठीक है। अभी देखिए हम यहाँ से इसको क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। तो यहाँ से जैसे आप क्लोज करेंगे, जो भी आप यहाँ पर इंसर्ट करेंगे वो आपके यहाँ दूसरे वाले wordpad पे यहाँ पर देखिए शो करने लगा। ये देखिए जैसे हमारा वो पेज क्लोज हुआ तो यहाँ पर देखिए आपका इमेज आकर शो करने लगा, ठीक है। इसी तरीके से इंसर्ट ऑब्जेक्ट के जरिए किसी भी फाइल्स को आप ओपन करके उसमें कोई भी प्रोजेक्ट तैयार करके उसे जैसे ही क्लोज करेंगे वो प्रोजेक्ट ऑटोमेटिक आपका wordpad पे आकर शो करेगा। ये होता है इंसर्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं फाइंड।
फाइंड क्या होता है कि किसी भी वर्ड को खोजने के लिए हम फाइंड का प्रयोग करते हैं और रिप्लेस होता है किसी भी वर्ड को चेंज करने के लिए। बाय the way मान लीजिए आपने यहाँ पर कुछ टाइप किया है, ठीक है, एक मिनट हम यहाँ से कुछ वर्ड कॉपी कर ले रहे हैं। मान लीजिए यहाँ से हमने इतने वर्ड को कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं उस वर्ड को। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से वर्ड पेस्ट हो चुके हैं। अब हमें खोजना है इस में कि ये वर्ड जो हमने पेस्ट किया है इसमें कौन सा वर्ड क्या कहीं सी आया है, क्या कहीं ए आया है, इन से कोई भी एक वर्ड को खोजना है या फिर एक साथ दो तीन वर्ड को खोजना है तो वो भी खोज सकते हैं। तो फाइंड पे क्लिक करेंगे तो सिंपल सा आप यहाँ आपको जो खोजना है, अगर आपको सी खोजना है या ए खोजना है, ए टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए जहाँ कर्सर रहेगा उसके डाउन में एक खोजता है, ठीक है। फाइंड नेक्स्ट जितनी बार करेंगे देखिए जहाँ जहाँ ए रहेगा उतनी बार आपको वो हाईलाइट होता रहेगा। बाय the way मान लीजिए हमने यहाँ पर कैन लिख दिया, सी ए एन। आप खोजना चाहते हैं कि आपके जितने वर्ड आए हैं इसमें कैन है कहीं, तो फाइंड नेक्स्ट करेंगे, देखिए जहाँ कैन रहेगा कैन को हाईलाइट कर देगा। अब देखिए कैन इसे नहीं मिला तो इसने कहा दिया आपकी सर्चिंग फिनिश हो गई, लेकिन आप फिर सर्च करना चाहते हैं तो क्लिक करिए, देखिए जहाँ कैन रहेगा मिलेगा फिर, ठीक है। तो इस तरीके से आप कैन को खोज सकते हैं, किसी भी वर्ड को खोज सकते हैं। और रिप्लेस की बात करें तो अगर रिप्लेस आप करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कैन, जो ये कैन सिलेक्ट है आपका, यहाँ जो फाइंड वाट में कैन आपने लिखा है, आप यहाँ चेंज भी इसे कर सकते हैं। तो आपने कहा कि इस कैन की जगह पे हमारा क्या आ जाए, कुछ अदर लिखा हुआ जाए। जैसे मान लीजिए वो अदर हम लिख दे रहे हैं, ठीक है, अदर लिखा हुआ आ जाए कैन के, तो यहाँ फाइंड वाट में आप कैन लिखेंगे और रिप्लेस विथ में अदर लिखेंगे। इसके बाद रिप्लेस पर क्लिक करेंगे तो देखिए कैन की जगह पे अदर हो गया। फिर दूसरा कैन सेलेक्ट हो जाएगा। अगर आप इसे भी रिप्लेस करना चाहते हैं तो रिप्लेस पर क्लिक कर देंगे तो ये भी कैन की जगह पे अदर हो जाएगा। अगर आप जितने सारे कैन हैं सबको अदर करना चाहते हैं तो रिप्लेस ऑल कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हम रिप्लेस का यूज करते हैं। अब सेलेक्ट ऑल का यूज इस तरीके से करते हैं। मान लीजिए आपको सेलेक्ट करना है इस सब एक साथ, अगर नहीं एक एक करके सेलेक्ट करते हैं तो काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन आप चाहते हैं एक साथ हमारा इमेज और टेक्स्ट सब कुछ सेलेक्ट हो जाए, तो आप सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका सब कुछ एक साथ में सिलेक्ट हो जाएगा। आप इसे चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं, डिलीट बटन प्रेस करके कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आज का ये वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर ना आई हो तो एक बार वीडियो को फिर से रिपीट करके देखिए, अगर फिर भी ना आए तो एक बार और देखिए और आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आएगा कि wordpad को कैसे चलाते हैं, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।